तमाम खूबसूरती के बावजूद भी बसंत वो अलसाया मौसम है जो एक दहशत की आहट लेकर आता है। फरवरी में पड़ने वाली बसंत पंचमी में आगामी मार्च में होने वाले एग्ज़ाम की बदहवासी घुली होती है। हर मौसम की अपनी खूबसूरती और उदासी होती है। जाड़ों की गुनगुनी सुबह जितनी खूबसूरत होती है, ठुठुरी रातें उतनी ही सुनी अवसाद भरी। गर्मियों के सन्नाटा दोपहरी जितने अंगारों से तपती शामें उतनी सी ठंडी। रंगीन रजनीगंधा चमेली रात रानी की खुशबू में भीगी। इन दिनों गर्म दोपहर में अंगारों की तपती छतों को सुखद शीतल चांदनी जैसे मुआवजे में मिलती है। सावन की झमाझम बारिश में मखमली हुई धरती हरियाली पाकर झूमती है। सभी मौसम का अपना लावण्य है, फिर बसंत में ऐसा क्या है? बसंत प्रकृति की अतिवाद से अछूता मौसम है। किसी भी तरह के अतिवाद के से स्वयं को बचाए रखने वाले को सदैव सम्मान मिलता है। प्रकृति की कठोरता से अस्पर्श बसंत ही वो मौसम है जब प्रकृति का हर रंग खुशमिजाज होता है। सरसों के पल्लवन के दिन होने के ही कारण शायद प्रतीक रूप में बसंत पंचमी के दिन पीले परिधान पहनने का चलन आया होगा। औपचारिक शिक्षा का प्रचलन तो ठीक है, लेकिन खास परीक्षा की प्रथा न होती तो ये मौसम छात्रों को भी कितना भला लगता। फरवरी महीना की एक तारीख लगते ही एग्ज़ाम का जो काउंटडाउन स्टार्ट होता था कि कलेजा धुकधुकाने लगे। बसंत ऋतु में होने वाली सरस्वती पूजा भयभीत छात्रों को निश्चय ही साहस देती होगी। माँ सरस्वती का आशीर्वाद बसंत पंचमी को ही लिया जाता है और पीले वस्त्र पहन के जो माँ बस सरस्वती आशीर्वाद देती है छात्रों को, वो छात्र प्रफुल्लित रहते हैं और फूले नहीं समाते और बिना कोई लगन के एग्ज़ाम में पास होते हैं। आपने शायद नहीं देखा होगा, मैंने देखा है। बंगाल में आज के दिन बसंत पंचमी के दिन कोई भी बच्चे कलम नहीं उठाते, सिर्फ़ अपनी माता सरस्वती के चरणों में बैठे रहते हैं कि उनका आशीर्वाद किसी तरह से मिल जाए। व्रत करते हैं, मैं भी व्रत करता था बसंत पंचमी, कोई टाइम था जब स्टूडेंट लाइफ होती है, विद्यार्थी जीवन तो उस वक्त लगन थी और मैं व्रत करता था। आज भी बंगाल में है, व्रत करते हैं और धूमधाम से मनाते हैं सरस्वती जी को कि उनका आशीर्वाद बना रहे। और ये फरवरी की बात तो एग्ज़ाम की बात करते हैं, वो आज शुरू हुआ। हमारे टाइम में दिसंबर में परीक्षा हो जाती थी और जनवरी एक को नए क्लास की शुरुआत होती थी। काश वो दिन दोबारा आ जाए। Thank you everybody.